तो वेलकम है दोस्तों, आज हम लोग जानने वाले हैं philosophy major paper का question answer, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले जानेंगे हम लोग सिलेबस, उसके बाद ये question paper का आंसर करेंगे, ठीक है। तो अगर आप क्वेश्चन देखिएगा, ठीक है, पूरा का पूरा क्वेश्चन तो आपका सिलेबस पे बेस है। अभी मैं दिखा दूंगा कि अगर आप सिलेबस को अच्छे से ध्यान से देखिएगा ना, तो आपके 10 से 15 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके सिलेबस से ही निकल जाएंगे, ठीक है। चलिए देख लेते हैं। तो आपको पढ़ना है Greek and modern western philosophy. Specially मैं बात कर रहा हूँ आपका Ranchi University and npu के लिए। अगर आप किसी अदर यूनिवर्सिटी से हैं और आपका subject Greek and modern western philosophy है, ठीक है, तो आपका डेफिनेटली मैच करेगा, डेफिनेटली, ठीक है। लेकिन सिलेबस नहीं है भाई और किसी दूसरे यूनिवर्सिटी से हैं तो फिर देखिए एक बार देख लीजिए, सिलेबस मैच करके ही पढ़ना चाहिए, ठीक है। आपके यूनिट ये हैं कुछ, इसमें आपको किसके किसके बारे में पढ़ना है। देखिए सोक्रेट, यानी कि हम इसको क्या बोलते हैं, सोक्रेट, ठीक है, सोक्रेट को सोक्रेट ही बोलेंगे और क्या। तो फिर है हमारा सुकरात, इसको हिंदी में बोलते हैं, ठीक है। प्लेटो है, फिर एरिस्टोटल है जिसको अरस्तु बोलते हैं। तो ये तीन दार्शनिकों का ये जो थ्योरी दिया गया है, सिद्धांत दिया गया है, इन सब के बारे में पढ़ना है। ये भी मैं हिंदी में भी दिखाऊंगा। फिर है डेकार्ट के बारे में पढ़ना है, ठीक है। नेक्स्ट पढ़ना है आपको स्पिनोजा के बारे में। फिर है आपका लिबनिट्ज के बारे में पढ़ना है। तो ये फिलोसफर का नाम थोड़ा सा अजीब टाइप से रहता है। नेक्स्ट है हमारा सर जॉन लॉक के बारे में पढ़ना है, ठीक है। फिर पढ़ना है आपको ब्रेकले के बारे में, देन आपको ह्यूमो के बारे में पढ़ना है, ठीक। फिर हमारा है कांट के बारे में पढ़ना होगा एंड फिर हेगल के बारे में पढ़ना होगा, ठीक है। तो ये बहुत मतलब हेगल नाम थोड़ा सा अजीब लग रहा है। तो इतने सारे थिंकर के बारे में आपके ये जो थ्योरी दिया गया है या फिर आइडियलिज्म दिया गया है, ठीक है, जो भी दिया गया है इनके द्वारा, ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। ये देखिए इसका हिंदी मैंने कर दिया है, ट्रांसलेट वर्जन है, ठीक है। सुकरात, प्लेटो, अरस्तु, डेकार्ट, स्पिनोजा, तो ये सारे हैं। अब चलिए देख लेते हैं हम लोग question answer. तो देखिए दोस्तों, ये semester 2 में पूछा गया था पिछले साल, और उस टाइम पे मतलब क्या बताएं, आपका सिलेबस कुछ दूसरा था। अब तो न्यू एजुकेशन पॉलिसी आ गया है। उस टाइम पे 8 ऑब्जेक्टिव थे, ठीक है, और 80 मार्क्स का पेपर हुआ करता था। हो सकता है हमारा जो है सिलेबस चेंज हुआ है। आ, मैं स्पेशली रांची और npu का बोल रहा हूँ, तो यहाँ पे 75 मार्क्स का एग्जाम होता है, ठीक है, एमजे पेपर, जिसमें 1 मार्क्स वाले आपके 5 आएंगे, 5 मार्क्स वाले आपके 2 आएंगे और 15 मार्क्स वाले टोटल 6 आएंगे, जिसमें से किसी 4 को बनाना होगा, ठीक है। तो ये हो गया फॉर्मेट। अब चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन जो कि 1 मार्क्स वाले किस टाइप से आते हैं, और डायरेक्टली आपको सिलेबस से ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, ज्ञान की प्राप्ति जन्मजात प्रत्यय से होती है, ऐसा मानना है। किसका मानना है, मतलब किस प्रकार के सिद्धांत का। इंग्लिश में है कि नॉलेज is acquired by, क्या इसको बोलेंगे, innate idea is according to. तो दोस्तों अकॉर्डिंग टू किसको बोलेंगे, ठीक है। तो देखिए ये प्लेटो ने एक सिद्धांत दिया था और इसको हम लोग बोलते हैं बुद्धिवाद, ठीक है। क्या बोलते हैं, बुद्धिवाद, रैशनलिज्म, ठीक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा, आप चाहे तो नोट कर सकते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है कि, एक मिनट, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आधुनिक अनुभववाद की स्थापना किसने की, ठीक है। Who has established modern empiricism, ठीक है। तो इसकी स्थापना किसने की है, आधुनिक अनुभववाद की। देखिए दोस्तों इसकी स्थापना जो है हमारा, अरे यार अचानक से वो कोई यार मतलब अचानक से ऐसा बाइक को दौड़ाने लगता है ना, तो इसको सर जॉन लॉक ने क्या है, किसकी स्थापना, आधुनिक अनुभववाद की स्थापना, ठीक है, सर जॉन लॉक। और डायरेक्टली इसको हम लोग लॉक बोलते हैं, लॉक ताला ना। नेक्स्ट है हमारा बुद्धिवाद के समर्थक कौन है, ठीक है। सपोर्टर का नाम बताना है रैशनलिज्म का। तो देखिए इसके डेकार्ट भी सपोर्टर हैं, प्लेटो भी सपोर्टर हैं, स्पिनोजा भी है, ठीक है, लाइबनिज़्म है, तो ये तीनों हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ these, यानी कि इनमें से सभी। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, निम्न में से कौन संदेहवाद से संबंधित है। संदेह, हर चीज़ में संदेह, ठीक है। कहाँ गए थे, क्या काम कर रहे थे, किससे बात कर रहे थे, अरे यार इतना संदेह। <laughs> तो संदेहवाद से संबंधित कौन है, ठीक है। तो देखिए संदेहवाद की जब भी बात आएगी तो आपको एक नाम याद रखना है और इसको बोलते हैं हम लोग ह्यूम, ठीक है। यही व्यक्ति जो है बहुत ज़्यादा संदेह करता है, आप में भी संदेह करेगा, ठीक है। चलिए इसी तरह से याद रखना है आपको। अगला है हमारा यहाँ पे पूछा गया है कि लाइबनिट्ज, लाइबनिट्ज का चिन्ह बिंदु क्या है, ठीक है। इसको इंग्लिश में बोलते हैं कि monadology of Leibniz an example of, तो यह किसका एग्जाम्पल है, ठीक है। तो देखिए इस क्वेश्चन का आंसर जो है मैं नहीं बता पाऊँगा क्योंकि इसमें मैं कंफर्म नहीं हूँ, ठीक है। अब देख लीजिए एक आंसर है जिसका मतलब एक क्वेश्चन ऐसा है जिसका आंसर मैं नहीं सकता हूँ, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं। तो पूछा गया है कि कांट के ज्ञान सिद्धांत को कहा जाता है, क्या कहा जाता है कांट के ज्ञान सिद्धांत को, ठीक है। कांट एक बहुत बड़े दार्शनिक थे और कांट का सिद्धांत बोलता है भाई कि हम समीक्षावाद हैं। कांट के सिद्धांत को क्या बोलता है, समीक्षावाद है, ठीक है। इसको कहीं कहीं पे आप ये भी देख पाइएगा कि लिखा होगा आलोचनावाद, ठीक है।
समीक्षावाद या आलोचनावाद, ठीक है। तो ऑप्शन टू इसका राइट आंसर हो जाएगा। हमारा जी नंबर क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है कि निरपेक्षवाद के प्रवर्तक कौन है, ठीक है। फाउंडर बताना है कि निरपेक्षवाद के फाउंडर कौन है। निरपेक्ष, हम किसी के साइड नहीं जाएंगे, ना इसके साइड ना इसके साइड, ठीक है, ना किसी के फेवर में नहीं रहेंगे। तो ये कौन बोला है, कौन किसी के फेवर में नहीं रहेगा, तो हेगल जो है किसी के फेवर में नहीं रहेगा, ठीक है। आगे देख लेते हैं, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है यहाँ पे एच नंबर, इसमें पूछा गया है कि देश एवं काल की अवधारणा संबंधित है, किससे संबंधित है, देश और काल दोनों की अवधारणा, ठीक है। The concept of space and time is related to, तो देखिए कॉन्सेप्ट यह जो दिया है इसको हम लोग बोलते हैं वही आदमी कांट, ठीक है। तो किसने दिया, कांट। अब देखिए मैं यहाँ पे आपको डायरेक्टली दिखा देता हूँ, जैसे कि यहाँ पे मैंने कांट खोजा, देखिए यहाँ पे इन्होंने एक थ्योरी दिया है कि time is sorry space and time, ठीक है, the concept of space and time, ये जो बोला गया है यहाँ पे स्पेस एंड टाइम। अब चलिए हम लोग सिलेबस में आपको मैं खोज के दिखाता हूँ। जैसे यहाँ पे स्पेस एंड टाइम बोला है, अब देखिए सिलेबस पे आ जाइए, तो यहाँ पे जब खोजिएगा तो आपको सब का आंसर मिल जाएगा। देखिए यहाँ पे है आपका, कहाँ पे है जी, स्पेस एंड टाइम, किन्होंने बोला है, कांट ने, ठीक। फिर इसी तरह से जितना भी यहाँ पे ये दिए गए हैं थ्योरी, ठीक, इस तरह से यहाँ पे पूछ देगा कि ये स्केप्टिज्म किसका दिया हुआ है, तो फिर बोलिएगा ह्यूमे का, ठीक है। इम्प्रेस इम्प्रेशन एंड आइडिया किसका दिया हुआ है, तो ह्यूमे का। इसी तरह से दोस्तों ये जितने भी थॉट्स दिए गए हैं आपको डायरेक्टली पूछेगा कि ये किस फिलोसफर का है, वन मार्क्स का, इस तरह से, ठीक है ना। तो आप लोग सिलेबस देख के हिंदी से ही सही लेकिन नोट कर लीजिएगा और सभी बना लीजिएगा। अब चलिए हम लोग पाँच पाँच मार्क्स वाले क्वेश्चन को देखेंगे। उस टाइम पे चार मार्क्स के थे, अब पाँच मार्क्स के। बोला जा सकता है कि किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखें इस तरह से। पहला है हमारा सर्वेश्वरवाद, ठीक है, यानी कि मैं ही सर्वेश्वरवा हूँ, ठीक है, सब मेरे ही अंदर है, जैसे आ, बोलते हैं ना गॉड, ठीक है, कृष्ण भगवान गीता में कि मैं ही संपूर्ण जगत हूँ, मैं ही सृष्टि का जनक भी हूँ, मैं ही संहारक भी हूँ, ठीक है, मैं ही आदि हूँ, मैं ही अनंत हूँ, मुझसे ही समाप्त होता है। मतलब चलिए यार, मैं यहाँ पे गीता झाड़ने नहीं आया हूँ, सॉरी। अब मैं किसी भी धर्म का मतलब कुरान का भी थोड़ा सा बोल देता हूँ यार, चलिए ठीक है, कुरान भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और वो भी पढ़ना चाहिए, बाइबल भी पढ़ना चाहिए, सभी धर्म का सम्मान हो करता हूँ मैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा संश्लेषणात्मक प्रागनुभविक निर्णय है, ठीक है। मैं गीता का भी सम्मान करता हूँ, कुरान का भी सम्मान करता हूँ, ऑल धर्म, कोई भी आदमी मेरे, जब भी मैं धार्मिक मुद्दे पे बोलूँ तो सीरियसली मत लीजिएगा, ठीक है।
मैं सोचता हूँ इसलिए मैं हूँ। तो ये सभी जो थॉट दिया गया है इनके बारे में थोड़ा सा आपको लिखने को आ सकता है इस टाइप से, ठीक है। किसी भी दो पे आएगा आपका, यहाँ पे तीन दिया गया है। आप लोग और भी जितने भी वाद हैं, समीक्षावाद को जोड़ लीजिए, आदर्शवाद को जोड़ लीजिए, ठीक है, इन सब में से किसी दो पे आएगा ही आएगा। अब देखिए अगर आपके एग्जाम में पाँच मार्क्स का क्वेश्चन आता है तो आप इसका आंसर एक खड़ा पन्ना का दोनों साइड में कीजिएगा, ठीक है, उससे ज़्यादा एकदम नहीं लिखना है, एकदम नहीं। और अगर आपके एग्जाम में पंद्रह मार्क्स का आएगा ही आएगा, ठीक है, पंद्रह मार्क्स का आएगा चार क्वेश्चन, तो इसका आंसर करना है दोस्तों दो खड़ा पन्ना का दोनों साइड। अगर आपकी लिखने की स्पीड सिंपल है, साधारण है, अगर आपके लिखने की स्पीड फास्ट है, सुपर फास्ट, तब आप दो खड़ा पन्ना का दोनों साइड और एक खड़ा पन्ना का आधा साइड, मतलब पाँच पेज में कीजिएगा, ठीक है। लिखने की स्पीड कम है तो चार पेज में, पंद्रह मार्क्स वाला। यहाँ पे सोलह मार्क्स का आया था उस टाइम पे, अब आपका पंद्रह मार्क्स का आएगा। देखिए क्वेश्चन किस टाइप से है। पहला है कि डेकार्ट के संदेह विधि की समीक्षात्मक व्याख्या करें, ठीक है। Critically explain Descartes method of doubt. Doubt हम लोग भी बोलते हैं डाउट पूछा कीजिए, तो ये डेकार्ट ने दिया था डाउट का थ्योरी, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे स्पिनोजा के गुण एवं पर्याय सिद्धांत की व्याख्या करें, ठीक है। देखिए स्पिनोजा का यहाँ पे दिया गया है कि Spinoza theory of attribute and modes, तो यहाँ पे पूछ देगा कि एट्रीब्यूट्स एंड मोड्स का सिद्धांत किसने दिया, ठीक है, गुण एवं पर्याय का सिद्धांत किसने दिया, तो राइट आंसर हो जाएगा स्पिनोजा। यहाँ से भी आपका डायरेक्टली क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। और एक बार अगर आपका ऑब्जेक्टिव में आंसर ना मिले और एग्जाम में रहे तो एक बार देख लीजिएगा लॉन्ग आंसर टाइप में डायरेक्टली हो सकता है यहाँ से पूछ देता है कि पर्याय गुण और पर्याय का सिद्धांत किसने दिया, स्पिनोजा ने। और यहाँ पे अगर क्वेश्चन भी बना हुआ है तो आप आंसर भी यहाँ ही से खोज सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे पूछ सकता है कि सत्ता अनुमूलक का सिद्धांत किसने दिया, तो बर्कले ने, ठीक है। अगर ऑब्जेक्टिव में पूछा होगा, अगर आपको नहीं मालूम है तो डायरेक्टली एक बार सब्जेक्टिव में आके देखिएगा, ठीक है ना। ऑब्जेक्टिव का पथाड़े मत मारिएगा, पहले देख लीजिएगा, अगर नहीं मिले तब उसके बाद जो होगा सो होगा। मैं बता रहा हूँ जैसा आप लोग कर सकते हैं, बेनिफिट में आप ही रहिएगा। अगला है बर्कले के सत्ता अनुभव मूलक की व्याख्या करें, ठीक है। यहाँ पे डायरेक्टली पूछ सकता है कि सत्ता अनुभव मूलक पाँच मार्क्स का क्वेश्चन, ठीक है ना। तो जितने भी हैं दोस्तों, मैं जिस टाइप से आ सकता है एग्जाम में भरपूर मैं सोच रहा हूँ कि यार जहाँ से हो आपको बता दूँ। अगला है डेकार्ट के अनुसार ईश्वर के अस्तित्व के प्रमाणों की व्याख्या करें, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन कि लाइबनिज के आ, क्या बोला गया है कि चिद्गुणवाद की व्याख्या करें। फर्स्ट टाइम मैं पढ़ रहा हूँ ऐसा ऐसा वर्ड फिलोसफी का। अगला है हमारा कि कांट के अनुसार, कांट के अनुसार काल की व्याख्या करना है आपको। Explain the space and time according to Kant. अब देखिए वहाँ पे पूछा था कि स्पेस एंड टाइम का जो थ्योरी है किसने दिया था, यहीं पे डायरेक्टली देख लीजिए एच नंबर क्वेश्चन पे, ठीक है। जैसे यहाँ पे पूछ दिया था कि स्पेस एंड टाइम स्पेस एंड टाइम, अब मान लीजिए हमको आंसर नहीं मालूम है, ठीक है, the concept of space and time is related to. अब यहाँ पे अगर हम इसको नहीं बनाते हैं अभी, डायरेक्टली हम यहाँ पे देख लेते हैं वो लॉन्ग आंसर टाइप में, तो यहाँ पे हमारा दिया है ना, देखिए space and time, space and time, और यहाँ पे थिंकर का भी नाम लिखा हुआ है अकॉर्डिंग टू कांट। तो हम लोग डायरेक्टली यहाँ पे आएंगे, फिर देखेंगे अरे यार यहाँ पे कांट ऑप्शन है क्या, तो देख लेंगे तो अरे भाई कांट तो ऑप्शन में है जी, स्पेस एंड टाइम ये वाला क्वेश्चन था, ठीक है, और कांट हमारा यहाँ पे ऑप्शन में भी है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन का आंसर खोजने का एक तरीका है, ठीक है, जिस जो बिना याद किए भी हो सकता है, बस आपको थोड़ा सा टेक्निक ध्यान में रखना होगा याद, और ये टेक्निक अब आप लोग जान ली हैं, ठीक है। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, कांट के अनुसार देश काल की व्याख्या करें, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे कि द्वंद्वात्मक भौतिकवाद से आप क्या समझते हैं, द्वंद्वात्मक भौतिकवाद से आप क्या समझते हैं, व्याख्या करें। ये आपको पाँच मार्क्स का भी आ सकता है, पंद्रह मार्क्स का भी, ठीक है। What do you mean by dialectical materialism explain, और हमारा नाइन नंबर क्वेश्चन है, उसमें आपको जो है छोटा छोटा वर्ड आया है, सोच लीजिए कि ये पाँच मार्क्स का ही है आपका। पूर्व स्थापित सामंजस्यवाद, दूसरा है निरपेक्ष प्रत्ययवाद, तीसरा है हेगल द्वारा द्वंद्व विधि, और चौथा है हमारा प्राथमिक एवं गौण गुण, ठीक है। तो देख लीजिए आपके भी एग्जाम में इसी टाइप से क्वेश्चन आएंगे, और जितने भी क्वेश्चन थे मैंने सब करवा दिए हैं प्रीवियस ईयर के। अब अगर आपको एक्स्ट्रा करना है तो आप, मैं कहूँगा, क्या कहूँगा, सजेस्ट करूँगा कि जितने भी यहाँ पे थिंकर हैं और इन सब की, जैसे सुकरात के सुकराती पद्धति और ज्ञान का सिद्धांत दिया, इन सभी को पढ़ लीजिए एक एक करके, ठीक है, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। देखिए मैं फिलोसफी का सब्जेक्ट सबसे लास्ट में लाया हूँ, लेकिन कहते हैं ना कि देर आए दुरुस्त आए, <laughs> इसलिए बहुत मजबूती के साथ यह वीडियो दिया हूँ, ठीक है। एंड अब आपका एक फ़र्ज बनता है दोस्तों कि जब आपका एग्ज़ाम हो जाए तब आप हमें अपना question paper इसी तरह से सेंड कर दीजिएगा नवासी छियासी साठ पचहत्तर इकतालीस वाले नंबर पे, ठीक है। केवल इसमें व्हाट्सएप किया जाएगा, और अगर आपको कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ें पूछनी हो, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, तब आप हमें कमेंट करके भी पूछ सकते हैं, लेकिन फालतू का मत पूछिएगा अरे भैया आपका घर कहाँ है, ठीक है, आप क्या करते हैं, ठीक है, तो ये सब मत पूछिएगा। डायरेक्टली कोई काम हो इंपॉर्टेंट एग्जाम से जुड़ा हुआ तो आप डेफिनेटली पूछ सकते हैं। और प्लीज़ दोस्तों आपका एग्ज़ाम हो जाए तो आप हमें ये क्वेश्चन इस नंबर पे अपना question paper सेंड कर दीजिएगा, ठीक है, ताकि मैं आपके सामने आपके जूनियर की भी इसी तरह से हेल्प कर सकूं, ठीक है। बाय। और आपके जितने भी question answer होंगे उनका आंसर भी मैच करवा दूंगा कि कितने क्वेश्चन आपके सही हुए। थैंक यू, वेलकम, मिलते हैं अगले वीडियो में। और क्या बोलेंगे, सब कुछ हो गया। हाँ, आप में से कुछ लोग ऐसे होंगे जो कि बोलेगा अरे क्या भेजना, और कुछ ऐसे होंगे नहीं भाई भेज देते हैं, उसको भी ज़रूरत होगा। तो देखिए दोस्तों, झारखंड को हम सब के मिल को बढ़ाना है, ठीक है। हमारा झारखंड बहुत पीछे है और सबका साथ होगा तभी जाके आगे बढ़ेगा। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, all the best, तैयारी कीजिए अच्छे से। और हाँ, जिसको भी PDF चाहिए, मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन में PDF दे रहा हूँ, वहाँ से आप लोग PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। Thank you, bye.